Hey guys, welcome to HS TechZone. दोस्तों फाइनली Redmi Note 9 के लिए Android 11 का जो स्टेबल अपडेट है ये रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi Note 9 के बारे में कि इन्हें यहाँ पर इंडिया के अंदर miui 12.5, Android 11 और miui 13 कब तक देखने को मिलने वाला है। करते हैं यहाँ पर वीडियो की शुरुआत, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक जो हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में पास वाले बेल आइकन पर क्लिक कर देना ताकि दोस्तों जैसे ही मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सकें। अब दोस्तों अगर बात करते हैं Redmi Note 9 की, तो भाई इनके लिए जो ग्लोबल में स्टेबल अपडेट आ चुका है जो आया है Android 11 का। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये है ऑफिशियल लिंक, जिससे दोस्तों आप डाउनलोड करके जो ग्लोबल यूजर्स हैं वो यहाँ पर फ्लैश कर सकते हैं अपने डिवाइस में। यहाँ पर जो Redmi Note 9 को Android 11 का अभी केवल जो फर्स्ट बिल्ड मिला है, लेकिन भाई अभी ये केवल फर्स्ट अपडेट आया है, लेकिन ये जो अपडेट आया है फिलहाल ये miui 12 के साथ में ही Android 11 देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों इंडिया में यहाँ पर जो उम्मीद लगाई जा रही है कि आपको जो Android 11 मिलेगा Redmi Note 9 में, वो हो सकता है जो miui 12.5 के साथ में मिले, लेकिन दोस्तों कंफर्म नहीं होता क्योंकि जो एक दो अपडेट पहले भी मिल जाता है और उसके बाद में भी मिल सकता है। जैसे कि मान लीजिए कि miui 12.5 आने वाला है, उससे एक दो अपडेट पहले मिल सकता है जो Android 11 है, या फिर दोस्तों जो miui 12.5 आ जाएगा तो उसके एक दो अपडेट आने के बाद में भी मिल सकता है, यानी कि साथ में ही आपको जो आसपास मिलने वाला है इंडिया के अंदर Redmi Note 9 के यूजर। अब दोस्तों अगर बात करते हैं Redmi Note 9 को जो miui 12.5 कब तक देखने को मिलेगा, तो दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पर जो Redmi Note 9 है ये दोस्तों आता है इंडिया के अंदर सेकंड फेज में। यहाँ पर अभी फिलहाल जो फर्स्ट फेज के डिवाइसेस के लिए जो अपडेट और रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है miui 12.5 का। यहाँ पर जो Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max दोनों को जो अपडेट मिल गया है और सेकेंड अपडेट भी आ गया है। अभी अब दोस्तों बहुत जल्द जो इंडिया के अंदर miui 12.5 का अपडेट है वो मिलेगा Redmi Note 9 के यूजर को। जाने की दोस्तों आप मान सकते हैं कि यहाँ पर जून का मंथ है, इसके जो मिड से बाद में जो आपको अपडेट इंडिया के अंदर जो पायलट टेस्टिंग के लिए देखने को मिल जाएंगे miui 12.5 के। अब दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर miui 13 के बारे में कि भाई miui 13 कब तक मिलेगा Redmi Note 9 के यूजर को। यहाँ पर दोस्तों जो miui 13 की लिस्ट है ऑफिशियल ये चाइना से आई है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो Redmi Note 9 को भी मिलेगा miui 13। लेकिन अगर बात करती कि भाई कब तक देखने को मिलेगा, तो दोस्तों मैं बता दूं जो इंडिया के अंदर miui 13 है ये अक्टूबर नवंबर के आसपास ही लॉन्च होगा, तो तभी आपको जो अपडेट इंडिया में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर मैं बता दूं जो Redmi Note 9 सीरीज रहने वाली है ये वहां पर भी सेकंड फेज में ही जाएगी, यानी कि आपको नवंबर दिसंबर में ही अपडेट मिलेगा miui 13 का।
तो यही थी दोस्तों आज की इस वीडियो में पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन। अब दोस्तों आपको कंफर्म हो गया होगा कि आपको जो miui 12.5 android 11 और miui 13 कब तक देखने को मिलने वाला है। अगर दोस्तों आपको आज की जो हमारी वीडियो अच्छी लगी उस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए और दोस्तों आपने ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे।